दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Data Science फील्ड में Job Roles के बारे में। मैंने अक्सर ऐसा देखा है कि जो लोग Data Science फील्ड के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको ऐसा लगता है कि Data Science में केवल Data Scientist ऐसा जॉब रोल है जिसमें उनको जॉब मिल सकती है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, शायद आपका रिसर्च कम है, आपको Data Science फील्ड के बारे में कंप्लीट नॉलेज नहीं है। तो आज की इस वीडियो में आपको टॉप 6 जो Job Roles हैं 2024 में, जिनमें आपको बहुत अच्छी सैलरी के साथ जॉब मिल सकती है, उनके बारे में बताऊंगा। केवल Job Roles ही नहीं, उसमें क्या आपको काम करना पड़ता है, इसके साथ-साथ अगर आप उस जॉब रोल को पाना चाहते हो तो आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, कौन-कौन से टेक्नोलॉजीज हैं, कौन-कौन से टेक स्टैक्स हैं जिनकी प्रिपरेशन आपको करनी पड़ेगी जिससे कि आपको वो जॉब मिल पाएगा। तो हाय दोस्तों, मेरा नाम कैश है, मैं जेपी मॉर्गन में एज अ Data Engineer काम करता हूं और मैं आप लोग के लिए वीडियोस बनाता हूं ताकि आप लोग का जो जर्नी है वो थोड़ा आसान हो सके और आप लोग को बहुत सारी ऐसी जो चीज़ें हैं Data Science से रिलेटेड, Data Engineer से रिलेटेड, उनके बारे में आपको पता लग सके। ऐसी वीडियोस अगर आप लोग इन फ्यूचर देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जो बहुत पॉपुलर जॉब रोल है उसके बारे में बात करते हैं, वो है Data Analyst का रोल। आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि एक्चुअल Data Analyst करते क्या है, तो मैं आपको बताता हूं। देखो, आज के टाइम में हर कंपनी के पास बहुत ज्यादा डेटा है, लाइक डेली बहुत ज्यादा जनरेट हो रहा है डेटा। तो Data Analyst का जॉब रोल ये होता है कि वो डेटा से विजुअलाइजेशन करता है, डैशबोर्ड्स बनाता है और हाँ, जो एनालिस्ट होते हैं वो डेटा बेसिस पे काम करते हैं, उनसे क्वेरीज करते हैं लाइक डेटा को फेच करने के लिए। तो दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि अगर आप Data Analyst हो तो आपको ऑप्टिमाइज्ड एसक्यूएल क्वेरी लिखने में बहुत अच्छा कमांड होना चाहिए, क्योंकि आपको डैशबोर्ड्स बनाने होते हैं जो बहुत कॉम्प्लेक्स डेटाबेसेस हैं, उनसे डेटा निकालना होता है। तो उसके लिए अगर आप कॉम्प्लेक्स क्वेरीज लिखोगे, ऑप्टिमाइज्ड क्वेरीज नहीं लिखोगे, तो जो विजुअलाइजेशन है वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, डेटा सही से फेच नहीं हो पाएगा। दोस्तों, अगर हम बात करें कि कौन-कौन से टेक स्टैक्स आपको सीखने रहते हैं अगर आप Data Analyst बनना चाहते हो तो, तो सबसे पहले तो देखो, कोई भी जॉब रोल हो उसके लिए पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एक तरीके से माना जाता है कि यूनिवर्सल लैंग्वेज अगर Data Scientist के जॉब रोल्स की बात करें तो। लेकिन हाँ, केवल पाइथन नहीं, अगर आप आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी सीख लेते हो तो आपको Data Analyst की जॉब मिल जाती है। इसके साथ-साथ जो विजुअलाइजेशन के टूल्स हैं, जैसे टैबलू हो गया, पावर बीआई हो गया, पाइथन के बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं जैसे मैटप्लोटलिब हो गया, सीबॉर्न हो गया, इनको लाइब्रेरीज बोलते हैं हम अपन।
Mostly companies relational databases use करती हैं और इसके साथ साथ नो एसक्यूएल डेटाबेसेस भी यूज करती हैं, तो आपको एसक्यूएल के बारे में तो जरूर से नॉलेज होना चाहिए। और दोस्तों मैं आप लोग को अगर सैलरीज के बारे में बताऊं तो देखो, एज अ Data Analyst आपको एज अ फ्रेशर की बात कर रहा हूं मैं, आपको 10 से 12 लाख की सैलरी आराम से मिल सकती है। मैं सर्विस बेस्ड कंपनीज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज की बात कर रहा हूं जो स्टूडेंट्स को हायर करती हैं एज अ फ्रेशर और उनको 10 से 12 लाख 14 लाख की जॉब देती हैं। दोस्तों अब जो दूसरा जॉब रोल है वो है Data Engineer का। मैं खुद एक Data Engineer हूं तो मैं इसको शायद बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर पाऊंगा। तो देखो, जो डेटा इंजीनियर्स होते हैं किसी भी कंपनी में, वो बहुत ही स्केलेबल और बहुत ही ऑप्टिमाइज डेटा इकोसिस्टम्स बनाते हैं, जिसमें जो डेटा साइंटिस्ट्स हैं वो अपने एल्गोरिदम्स को रन कर सकें। एल्गोरिदम्स को रन करेंगे तो उससे इनसाइट्स निकलेंगी जिससे कि बिजनेस डिसीजन ले पाएगा। तो बेसिकली जो डेटा इंजीनियर्स होते हैं वो डेटा इकोसिस्टम बनाते हैं, डेटा पाइपलाइंस बनाते हैं। जैसे देखो, मैं आपको एग्जांपल से समझाना चाह रहा हूं कि मान लो कोई कंपनी है जिसके पास बहुत ज़्यादा डेटा जनरेट हो रहा है, तो जो डेटा जनरेट होता है वो रॉ डेटा होता है, उसको डायरेक्टली नहीं यूज किया जा सकता है। तो उस डेटा को यूजेबल बनाने के लिए और Data Scientist और Data Analyst तक उसको सही ढंग से पहुंचाने के लिए डेटा पाइपलाइंस बनाई जाती हैं, जो कि Data Engineer का काम होता है कि रॉ डेटा को Data Scientist तक और Data Analyst तक क्लीन करके अच्छे तरीके से पहुंचाए। तो ये Data Engineer का जॉब रोल होता है। और देखो, एक और चीज आपको बताना चाह रहा हूं जो कि हर एक कंपनी में शायद डेटा इंजीनियर्स ना करते हो, लेकिन most of the established companies में ऐसा होता है कि जो पहले से डेटा सिस्टम्स थे वो ऑन प्रेमाइज थे, मतलब कंपनी अपने डेटाबेसेस पे सारा चीज करती थी, लेकिन अभी चीजें क्लाउड पे जा रही हैं, तो उस चीज को ऑन प्रेमाइज से क्लाउड पे भी ले जाने का काम डेटा इंजीनियर्स का ही होता है। तो डेटा इंजीनियर्स बहुत अच्छे से प्रोग्रामिंग करते हैं, बहुत ज्यादा कोडिंग करते हैं। तो जो डेटा इंजीनियर्स का जॉब रोल है दोस्तों, उसमें बहुत ज़्यादा कोडिंग होती है। तो अगर आपको कोडिंग उतना ज़्यादा नहीं पसंद है या फिर उतना ज़्यादा आप इंटरेस्टेड नहीं हो, तो शायद Data Engineer रोल आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसमें आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसके साथ साथ जावा, स्केला या फिर अदर कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करना पड़ सकता है जिसमें आपको रिगरस कोडिंग लिखना पड़ेगा। तो Data Engineer का जॉब रोल ये था। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि Data Engineer जॉब रोल के लिए आपको क्या-क्या पढ़ना रहेगा। तो देखो, Data Engineer जॉब रोल के लिए एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो आपको आनी चाहिए, वो पाइथन हो सकती है, जावा हो सकती है, स्केला हो सकती है। तो इनमें से आप कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख लेना। इसके साथ साथ जो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग अभी बहुत सारी कंपनीज यूज कर रही है, तो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग की बात करें तो इसमें आपको स्पार्क सीखना रहेगा, क्योंकि Data Engineer रोल के लिए मस्ट है। इसके साथ साथ आप हडूप के कॉन्सेप्ट सीख सकते हो, डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग के कॉन्सेप्ट सीख सकते हो। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा, डेटा इंजीनियर्स भी डेटाबेसेस पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं और ये नो एसक्यूएल डेटाबेसेस और जो रिलेशनल डेटाबेसेस उन पे काम करते हैं। लाइक ओरेकल हो गया, पोस्टग्रेस हो गया, माई एसक्यूएल हो गया, ये रिलेशनल डेटाबेसेस हैं। इसके साथ साथ अगर नो एसक्यूएल डेटाबेसेस की बात करें, जैसे मोंगो डीबी है, इसके साथ साथ बहुत सारे लोग एचबेस पे भी काम करते हैं, जैसे मैं भी करता हूँ। तो ये सारे डेटाबेसेस के बारे में नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आपको डेटा वेयर हाउसेस के बारे में भी पता होना चाहिए। बहुत सारी companies data ware houses use करती हैं। तो अगर बात करें वेयर हाउसेस में आपको क्या-क्या सीखना है, तो आप स्नोफ्लेक सीख सकते हो, हाइव सीख सकते हो, और भी बहुत सारे डेटा वेयर हाउसेस हैं, उनके बारे में आप रिसर्च करना और खुद से थोड़ा सा जानने का कोशिश करना। इसके साथ साथ डेटा इंजीनियर्स डेटा पाइपलाइंस बनाते हैं, तो आपको ईटीएल पाइपलाइंस के बारे में थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। डेटा ऑर्केस्ट्रेशन सिस्टम्स, डेटा को ऑर्केस्ट्रेट करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए जो पाइपलाइन बनती है, तो ऑर्केस्ट्रेशन सिस्टम यूज होते हैं, जैसे एयरफ्लो है, उसके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। और हाँ, अभी के टाइम पे जैसा मैंने आपको बोला, ऑन प्रीमाइस से बहुत सारा जो सिस्टम है उसको क्लाउड पे मूव किया जा रहा है, तो इसके लिए आप ए डब्ल्यू एस पढ़ सकते हो, जी सी पी पढ़ सकते हो और एज्योर भी पढ़ सकते हो। तो ये सारे कुछ टेक स्टिक्स हैं, अगर आप Data Engineer बनना चाहते हो तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए मैंने बोला कि Data Engineer का जो Job Role है वो थोड़ा सा कोडिंग बैकग्राउंड रखता है, यानी आप, अगर आपको बहुत अच्छे से कोडिंग नहीं आती है थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी हो सकती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं तीसरे Job Role के बारे में। और दोस्तों ये जो Job Role है बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में है, मतलब मार्केट में अगर आप ये Job Role के लिए जा रहे हो और आपके पास नॉलेज है तो जॉब मिलना बहुत आसान है, और वो है Machine Learning Engineer. देखो ये ऑन डिमांड तो है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, लेकिन चैलेंजिंग भी है। इसमें आपको केवल ऐसे पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख लेने से काम नहीं चलेगा, इसमें आपको डेटाबेसेस के बारे में भी नॉलेज चाहिए, आपको डेटा पाइपलाइंस बनाने के बारे में भी नॉलेज चाहिए, इसके साथ साथ आपको मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स बनाने भी आने चाहिए, जैसे क्लासिफिकेशन के एल्गोरिदम्स, रिग्रेशन के एल्गोरिदम्स, ए बी टेस्टिंग, ये सारे कुछ चीज़ें हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, बस ये नहीं है मैं बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ। लेकिन आपको जो डेटा पाइपलाइन हो गया, डेटाबेसेस हो गया, इसके अलावा मशीन लर्निंग के बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। जो मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स हैं उनका जो मैथमेटिक्स है, उनका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो, प्लस उनको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है, इसके साथ साथ बहुत सारे जैसे साइकिट लर्न एक फ्रेमवर्क है, वो कैसे यूज कर सकते हो मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए, वो सारी चीजें भी आपको पता होनी चाहिए। और दोस्तों अगर हम बात करें कि आपको क्या पढ़ना रहेगा एक Machine Learning Engineer बनने के लिए, तो बेसिकली देखो पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप पढ़ सकते हो। इसके साथ साथ देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो अभी तक किसी भी जॉब रोल में इंपॉर्टेंट नहीं था वो इसमें इंपॉर्टेंट है, वो है स्टेटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स। ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी आप एक अच्छा Machine Learning Engineer बन पाओगे, तभी आप मशीन लर्निंग के अच्छे मॉडल्स बिल्ड कर पाओगे। तो अगर आप Machine Learning Engineer बनना चाहते हो तो मैथमेटिक्स पे जरूर से फोकस करना, एटलीस्ट जो ग्रेजुएशन लेवल का मैथमेटिक्स है वो तो अच्छे से पढ़ ही लेना, और स्टेटिस्टिक्स भी लाइक प्रोबेबिलिटी हो गया और स्टेटिस्टिक्स के जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको जरूर से पढ़ लेना आप लोग। और दोस्तों अगर हम बात करें सैलरी के बारे में तो देखो सैलरी बहुत अच्छी मिलेगी अगर आप एक Machine Learning Engineer बनते हो तो। और अगर मैं बात करूं जो टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज हैं, चलो टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज की बात नहीं करते हैं, मीडियम प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज की बात करते हैं, वहां पे आपको एज अ फ्रेशर अगर आपके पास बहुत अच्छा कमांड है तो 16 एलपीए बेस सैलरी मिल सकता है। और अगर आप लोग बोलोगे तो मेरा एक दोस्त है जो कि एक्सपीडिया ग्रुप में as a Machine Learning Engineer उसको एज अ फ्रेशर जॉब मिली थी वहां पे, जिसकी बेस सैलरी 16 या 18 एलपीए थी, मुझे शायद याद नहीं है, लेकिन मैं उसका इंटरव्यू ले लूंगा आप लोग के लिए और वो और बेहतर बता पाएगा Machine Learning Engineer job role के लिए। तो आप लोग कमेंट करके जरूर से बताना, उसको एक पॉडकास्ट के लिए आप लोग के लिए जरूर से लेकर आऊंगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने चौथे जॉब रोल के बारे में जो है Data Scientist का जॉब रोल। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि एक Data Scientist किसी कंपनी में क्या काम करता है। तो देखो जो Data Scientist होते हैं उनका जॉब रोल ये होता है कि कंपनी अगर या फिर बिजनेस कोई भी चैलेंज फेस कर रहा होता है तो Data Scientist का काम होता है वो सॉल्यूशन लेकर आए डेटा प्रोसेसिंग से, डेटा एनालिसिस से। देखो Data Scientist का काम एक बहुत सिंपल मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लो आप नेटफ्लिक्स पे मूवीज देख रहे हो तो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आपको मूवीज रिकमेंड करनी होंगी, तो वो Data Scientist का काम होगा। वो उसके लिए एल्गोरिदम बिल्ड करेगा, कौन सा डेटा यूज करना है, कैसे प्री प्रोसेसिंग करनी है, डेटा को कैसे क्लीन करना है, डेटा क्लीनिंग का पूरा जो प्री प्रोसेसिंग है उसको कैसे ऑटोमेट करना है, ये सारा काम Data Scientist का होता है। तो देखो जो Data Scientist होता है वो भी मोर और लेस हमेशा डेटा पे काम करता है, लाइक डेटा को क्लीन करना, प्री प्रोसेस करना, प्रेडिक्टिव एनालिसिस करना, रिकमेंडेशन इंजन्स बिल्ड करना, ये सारा काम होता है एक Data Scientist का। तो Data Scientist के काम में भी आपको एल्गोरिदम्स यूज करना पड़ता है। तो इसमें भी अगर आप Data Scientist बनना चाहते हो तो आपको mathematics, statistics, machine learning algorithms आने चाहिए, तभी आप एक अच्छा Data Scientist बन सकते हो। दोस्तों अगर हम बात करें कि आपको Data Scientist बनने के लिए क्या पढ़ना पड़ेगा, क्या आपको आना चाहिए, तो simple Python programming language use कर सकते हो, आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज कर सकते हो, मैटलैब बहुत जगह यूज होता है, मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स भी आपको पढ़ना पड़ सकता है। और हाँ, इसमें एक एडिशन होता है कि आपके पास अगर हायर डिग्री है मैथमेटिक्स में, स्टेटिस्टिक्स में या फिर कंप्यूटिंग में अगर आपके पास हायर डिग्री है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट होता है आपको Data Scientist बनने में। तो इसलिए मैं दोस्तों सबसे यही बोलता हूँ कि देखो, डायरेक्ट आप Data Scientist नहीं बन सकते, क्योंकि जो कंपनीज हैं उनके पास बहुत अच्छे अच्छे Data Scientist हैं, जिनके पास बहुत अच्छी अच्छी डिग्रीज हैं, जिनके पास बहुत अच्छे रिसर्च वर्क हैं। तो as a fresher data scientist job role को टारगेट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि कंपनीज फ्रेशर को Data Scientist Job Role पे कम हायर करती हैं। आप खुद सोचो, Data Scientist Job Role में ही साइंटिस्ट लगा हुआ है और एज अ फ्रेशर आप कैसे एक साइंटिस्ट बन सकते हो। तो दोस्तों इसीलिए मैं बहुत सारे लोगों से ये बोलता रहता हूँ कि Data Scientist को एज अ फ्रेशर टारगेट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो आप लोग बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करोगे तभी आपको जॉब मिल पाएगी, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज फ्रेशर को Data Scientist Job Role के लिए हायर ही नहीं करती हैं। वो लोग जो हायर एजुकेशन वाले कैंडिडेट्स हैं, जैसे पीएचडी हो गया, मास्टर्स हो गया, उनको ज़्यादा हायर करते हैं एज अ Data Scientist. और दोस्तों अगर हम बात करें कि इसमें सैलरी कितनी मिलती है, तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा सैलरी मिलती है। फ्रेशर को भी, अगर आप फ्रेशर कोई Data Scientist Job Role पे चला जाता है, उसको भी 14 से 15 लाख बेस सैलरी जरूर से मिल जाता है। मैं प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज के बारे में बात कर रहा हूँ, मैं पहले ही आपको बता दूँ सर्विस बेस्ड कंपनी में इतनी सैलरी नहीं मिलती है, वहां पे 4 से 5 लाख सैलरी मिलना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज को टारगेट कर रहे हो तो 14 से 15 lakh data scientist job role के लिए बहुत आसानी से आपको मिल सकता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट जॉब रोल के बारे में, जो कि पांचवा जॉब रोल है, वो है डेटा आर्किटेक्ट का। तो देखो, डेटा आर्किटेक्ट फ्रेशर को नहीं दिया जाता है, ये बहुत ही एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स को दिया जाता है, लेकिन Data Science में ये फील्ड है तो मैं सोचा आप लोग को बता दूं। तो देखो, डेटा आर्किटेक्ट क्या करता है, वो सिस्टम बनाता है, डेटा इकोसिस्टम बनाता है। बेसिकली आप कोई भी प्रोजेक्ट को अगर आप करने जाते हो तो सब, तो सबसे पहले उसकी सिस्टम डिजाइन होती है, लाइक पूरा एंड टू एंड वर्कफ्लो कैसा रहने वाला है, तो डेटा आर्किटेक्ट वही करता है। डेटा आर्किटेक्ट ऐसा कह सकते हो कि इंश्योर करता है कि जो सिस्टम है डेटा इंजीनियर्स के लिए बहुत फेवरेबल है। लाइक डेटा इंजीनियर्स को कौन से टूल्स यूज करने हैं, कौन से टेक्नोलॉजीज यूज करनी है, कैसे डेटा पाइपलाइन बनाना है, वो सारा डेटा आर्किटेक्ट डिसाइड करते हैं। और अगर हम बात करें कि अगर आपको डेटा आर्किटेक्ट बनना है तो आपको क्या-क्या आना चाहिए, तो देखो डेटा मॉडलिंग के बारे में आपको पता होना चाहिए, डेटा वेयर हाउसिंग के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। इसके साथ साथ जो ईटीएल पाइपलाइंस हैं, जो फ्रेमवर्क्स हैं, जैसे स्पार्क हो गया, इसके साथ हाइव हो गया, एचबेस हो गया, पिग हो गया, बहुत सारे टूल्स हैं, उनका बहुत अच्छे से आपको कमांड होना चाहिए, तभी एक बहुत अच्छा डिजाइन बना पाओगे, एक सिस्टम बना पाओगे जो कि डेटा इंजीनियर्स, Data Scientist उसको अच्छे से यूज कर पाएंगे। और अगर हम बात करें सैलरी के बारे में दोस्तों, तो इनको सैलरी बहुत अच्छी मिलती है, लाइक 25-30 लाख, इससे अधिक भी मिलती है डिपेंडिंग ऑन द कंपनी। लेकिन जो डेटा आर्किटेक्ट्स होते हैं बेसिकली दोस्तों, उनके पास 10 से 15 साल का एक्सपीरियंस होता है। तो ये आप लोग के लिए नहीं है, लेकिन Data Science फील्ड में था तो मैंने सोचा आप लोग को बता दूं। दोस्तों अब हम बात करते हैं आज के लास्ट जॉब रोल के बारे में, जो कि अपना सिक्स्थ जॉब रोल है, वो है Business Analyst का। देखो Business Analyst ऐसा डायरेक्टली वो Data Science Job Role से मैच नहीं करते हैं, लेकिन हाँ उनको पता होता है कि ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा पे कैसे काम करना है। जो बिग डेटा की टेक्नोलॉजीज हैं उनके बारे में भी उनको नॉलेज होता है। और एक बहुत सिंपल से एग्जांपल दूं आप लोग को तो ऐसे हो सकता है कि लो वैल्यू डेटा से कैसे हाई वैल्यू डेटा निकालना है उनको पता होता है। कौन सा डेटा बिजनेस के लिए यूजफुल है वो करते हैं वो, और उससे बिजनेस को इंसाइट्स देते हैं। जैसे फोरकास्टिंग करते हैं वो, प्राइसिंग की फोरकास्टिंग करते हैं कि बिजनेस के लिए क्या बेहतर है, डेटा से वो निकालते हैं कि बिजनेस के लिए क्या बेहतर रहने वाला है आने वाले टाइम पे, फोरकास्टिंग करते हैं वो। तो दोस्तों अगर आप Business Analyst बनना चाह रहे हो तो बेसिकली आपको बिजनेस के फाइनेंस के बारे में पता होना चाहिए, बिजनेस इंटेलिजेंस के बारे में पता होना चाहिए, जो आईटी की टेक्नोलॉजीज हैं, डेटा मॉडलिंग है, डेटा वेयर हाउसिंग है, डेटा इंजीनियरिंग के कॉन्सेप्ट्स हैं, डेटा विजुअलाइजेशन है जैसे पावर बीआई, टैबलू, इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। देखो Business Analyst को भी बहुत अच्छी सैलरी मिलती है, लाइक 12 से 13 लाख इनको एज अ फ्रेशर मिल जाता है। तो इसमें आपको बिजनेस के बारे में ज़्यादा पता होना चाहिए, कोडिंग बहुत ज़्यादा आपको नहीं आता है तो भी आप Business Analyst बन सकते हो। तो वैसे स्टूडेंट्स जिनको कोडिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है लेकिन वो Data Science फील्ड में आना चाह रहे हैं, तो वो लोग Business Analyst बन सकते हैं, Data Analyst बन सकते हैं। हालांकि Data Analyst में Business Analyst से ज़्यादा कोडिंग होता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने बेसिकली आप लोग को बताया कि Data Science में कौन-कौन से Job Roles हैं और आप क्या पढ़ के कौन सा जॉब रोल पा सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है, कुछ पूछना चाह रहे हो, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी उसके लिए सॉरी, लेकिन हाँ आप लोग कमेंट करके जरूर से मुझे बताना वीडियो कैसी लगी और आप लोग इन फ्यूचर कैसी वीडियोस देखना पसंद करोगे। Thank you so much.